नमस्कार, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बात करते हैं कि जो आर टी ई है, बेसिक एजुकेशन डिपार्टमेंट उत्तर प्रदेश है, उसके फॉर्म किस प्रकार से फिलअप होंगे। तो हम ज़्यादा कुछ बातें ना करते हुए सीधा फॉर्म स्टार्ट करते हैं। तो आपको इसका यहाँ पे जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब यहाँ पे आप जैसे होम पे आ जाते हो तो आपको ऐसा डैशबोर्ड देखने को मिल जाएगा, ठीक है। अब आपको यहाँ पे ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टूडेंट लॉगिन है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिए बिना मत जाइएगा। आपको इससे जुड़ी सारी जानकारी आपको यहाँ पे मिलेगी। अब अगर आपने पहले रजिस्ट्रेशन कर लिया है तो आप यहाँ पे लॉगिन हो सकते हैं। अगर आप यहाँ पे पहले रजिस्ट्रेशन नहीं हुई या पहली बार रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो आप न्यू स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन पे क्लिक कर दीजिएगा। अब यहाँ पे आपको नया डैशबोर्ड देखने को मिल जाएगा। कुछ देर वेट करना है। अब यहाँ पे आपको अपना जो डिस्ट्रिक्ट है वो सिलेक्ट कर लेना है कि कौन से डिस्ट्रिक्ट से आते हैं। अब एरिया टाइप आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है कि अर्बन हो या रूरल हो। तो हम यहाँ पे ग्रामीण क्षेत्र से हैं तो हम यहाँ पे ग्रामीण क्षेत्र चूज कर लेते हैं। आपका जो कौन सा टाउन है टाउन है या ब्लॉक है वो आप सिलेक्ट कर लीजिएगा। ग्राम पंचायत आपको यहाँ पे अपनी सिलेक्ट कर लेनी है। आप यहाँ पे स्टूडेंट का पूरा नाम आपको फिलअप करना है। यहाँ पे अपना जो जो मोबाइल नंबर है वो आपको यहाँ पे फिलअप कर देना है। यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पे बिल्कुल आधार कार्ड के अनुसार ही आपको फिलअप करनी है। इसके बाद जेंडर आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है, मेल है या फीमेल है। इसके बाद आपको क्लास, कौन सी क्लास के लिए आप यहाँ पे फॉर्म फिलअप करना चाहते हैं वो आपको यहाँ पे चूज करना है। जैसे आप अपनी डेट ऑफ बर्थ डालोगे तो आपका यहाँ पे जो क्लास है वो ऑटोमेटिक आपका यहाँ पे फिलअप हो जाएगा। तो हमारे यहाँ पे प्री प्राइमरी आ जाता है। अब यहाँ पे आपको कैटेगरी दस नंबर में चूज कर लेना है। अगर आपको यहाँ पे इन कैटेगरी के बारे में नहीं पता है तो आप हमें कमेंट कीजिएगा, इसके बारे में आपके लिए अलग से वीडियो बना दिया जाएगा। तो हम यहाँ पे दुर्लभ जो वर्ग है वो हम सेलेक्ट कर लेते हैं। अब यहाँ पे इनकम सर्टिफिकेट नंबर आपको दर्ज करना है, आवेदन संख्या नहीं, इनकम सर्टिफिकेट नंबर है जो आपको यहाँ पे दर्ज करना है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको जो इनकम सर्टिफिकेट है वो आपको यहाँ पे अपलोड करना होगा। अगर आप यहाँ पे जुड़वा बच्चे हैं उनका पंजीकरण करना चाहते हैं तो आप टिक कर दीजिएगा इस पर, अन्यथा आपको कैप्चा कोड पे दर्ज करके रजिस्टर्ड पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको अगर आप दुर्लभ वर्ग के लोग हैं तो आपके यहाँ पे इनकम है वो एक लाख से कम होनी चाहिए, ठीक है। यहाँ पे एक लाख से कम होनी चाहिए। अब यहाँ पे आप स्टूडेंट जो रजिस्ट्रेशन है वो यहाँ पे सक्सेसफुली हो जाता है। अब यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर आप हमको हमारा जो मिल चुका है, तो अब हम यहाँ पे आप या तो यहाँ पे प्रिंट कर एक प्रिंट कर लेना है या आपको यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले लेना है, ठीक है। अब स्क्रीनशॉट ले लेते हो तो इसके बाद आपको यहाँ पे इसको बैक पे क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पे बैक पे आपको वापस से क्लिक कर देना है।
अब यहाँ पे हमारा जो रजिस्ट्रेशन है वो सक्सेसफुली हो जाता है। तो यहाँ इसके सामने आपको ग्रीन टिक देखने को मिल जाएगा। अब कंप्लीट फॉर्म पे आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आपको जो फादर्स नेम है वो आपको यहाँ पे फिल कर देना है, ठीक है। यहाँ पे फादर्स नेम आपको फिल कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पे अल्टरनेटिव मोबाइल नंबर, अगर आपके पास अन्य कोई मोबाइल नंबर है वो दर्ज कर सकते हैं। यहाँ पे दो नंबर में आपको जो है माता का नाम आपको यहाँ पे फिलअप करना है, तो आपको यहाँ पे माता का नाम फिलअप कर देना है। हम यहाँ पे माता का नाम फिलअप कर देते हैं। अब इसके बाद आपको यहाँ पे वोटर आईडी कार्ड नंबर अगर आपके पास है तो आप यहाँ पे वोटर आईडी नंबर ही फिल कीजिएगा, अन्यथा अगर नहीं है तो आप यहाँ पे आधार कार्ड नंबर भी फिल कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे हम यहाँ पे वोटर कार्ड का नंबर हमारा जो है फिलअप कर देते हैं, ठीक है। इसके बाद आपको यहाँ पे अपना जो करंट एड्रेस है वो आपको यहाँ पे फिल कर देना है। अब यहाँ पे आपकी जो मंथली इनकम है वो आपको यहाँ पे फिल करनी है। यहाँ पे राउंड फिगर में आपके केवल एक महीने की कमाई आपको फिलअप करनी है कि कितनी आपकी वन मंथ की इनकम होती है वो यहाँ पे आपको फिलअप कर देना है। मोड ऑफ एप्लीकेशन, अब किस एप्ली किस माध्यम से आप फॉर्म फिलअप कर रहे हैं, खुद से फिलअप कर रहे हैं, इंटरनेट, कंप्यूटर, लैपटॉप, तो हम यहाँ पे सेल्फ फ़ोन या इंटरनेट से फिल कर रहे हैं तो हम यहाँ पे कर देते हैं, ठीक है। इसके बाद आपको यहाँ पे नीचे आना है। अब यहाँ पे स्टूडेंट कैटेगरी है वो दुर्लभ हमने पहले ही सेलेक्ट कर रखी है। अब सब कैटेगरी हमको यहाँ पे चूज करनी है जिसके माता पिता की सुरक्षा की आय एक लाख तक हो वो आपको यहाँ पे दुर्लभ में आएगा। इसके बाद एड्रेस प्रूफ में आपने वोटर कार्ड, राशन कार्ड जो भी आपने सेलेक्ट किया है वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। तो हम यहाँ पे राशन कार्ड सेलेक्ट कर लेते हैं। स्टूडेंट एज प्रूफ में आपको हम यहाँ पे जन्म जो है जन्म प्रमाण पत्र है वो हम यहाँ पे अपलोड करेंगे। स्टूडेंट की इमेज आपको यहाँ पे अपलोड कर देनी है। यहाँ पे ऊपर आपको जो सब कैटेगरी है इनकम सर्टिफिकेट, राशन कार्ड, बच्चे का जन्म प्रमाण पत्र और उसकी फ़ोटो अपलोड कर देनी है और click here to upload all images पे क्लिक कर देना है। अब हमने यहाँ पे जो है डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर दिए हैं। अगर आपको इनमें चेंज करना है तो आप चेंज डॉक्यूमेंट इमेज पे क्लिक करके इनको में से अपडेट कर सकते हैं। अब यहाँ पे आपको नीचे आना है। अब स्टूडेंट स्कूल नेम आपको यहाँ पे चूज करना होगा। जितनी स्टार मार्क लगे हुए हैं उनको आपको यहाँ पे चूज करना ही होगा, ठीक है। इसके बाद आप यहाँ पे चूज करते जा सकते हैं। हमारे यहाँ पे एक ही स्कूल अवेलेबल है तो हम यहाँ पे उसको सिलेक्ट कर लेते हैं। अब इसके बाद आपको यहाँ पे टिक में चेक मार्क पे क्लिक करना है कि मैं इस विभाग को आर टी आई के हेतु प्रयोग करने हेतु अपलोड करवा रहा हूँ, ठीक है।
अब इसके बाद आपको यहाँ पे जो कैप्चा कोड दिया हुआ है वो आपको यहाँ पे दर्ज करना है और सेव पे क्लिक करना है। तो हम यहाँ पे जो है कैप्चा कोड फिल कर देते हैं। अब यहाँ पे आपको सेव पे क्लिक कर देना है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करते जाइए। इसी संबंधित और जानकारी आपको दे रहा हूँ अभी आप आगे। अब यहाँ पे आपका जो है यहाँ पे आपको प्रीव्यू देखने को मिल जाएगा फॉर्म का। तो आपको यहाँ पे एक बार चेक कर लेना है, पूरा प्रीव्यू फॉर्म पूरा एक बार सेलेक्ट कर लेना है, अच्छी तरह से चेक कर लेना। तो हमारे यहाँ पे जो है डिटेल सभी हमारा एकदम बिल्कुल सही आ रहा है। तो आपको यहाँ पे एक बार चेक कर लेना नीचे तक जाके। अगर इसमें आपकी डिटेल सही नहीं है तो आप यहाँ पे एडिट पे इस यहाँ पे आपको जो एडिट है इस पे क्लिक करके आपको जो फॉर्म है उसका आपको वापस से एडिट कर लेना है। अगर यहाँ पे सही है तो आपको यहाँ पे लॉक एंड फाइनल प्रिंट है, इस पे आपको क्लिक करके आपको यहाँ पे इसका सबमिट कर देना है फॉर्म को अच्छी तरह से। अगर यहाँ पे आपका फॉर्म सबमिट हो जाता है, इसके बाद आपको यहाँ पे प्रिंट आउट निकाल लेना है। प्रिंट आप जैसे ही निकालोगे तो आपको यहाँ पे कुछ दिन वेट करना है। आपके यहाँ पे अगर लॉटरी लग जाती है या आपका यहाँ पे स्टूडेंट का जो नंबर है स्कूल में आ जाता है निजी स्कूल में, तो आपको वहाँ से कॉल करके बता दिया जाएगा, या आपको जो यहाँ पे आप यहाँ पे आपको हम बता देते हैं, आपको यहाँ पे जो लॉटरी रिजल्ट है इस पे आपके आपके आप चेक कर सकते हैं कि आपके बच्चे का नंबर निजी स्कूल में आया है या नहीं, सीट अलॉटमेंट हुई है या नहीं। ठीक है, इस तरह से आप ये जो यूपी के आरटीई है जो है उसके जो ऑनलाइन फॉर्म है वो आप फिल कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।